हेलो गाइस, मैं चंचल गुप्ता आज आपके लिए क्लास 11 की Chemistry की वीडियो लेकर आ रही हूँ, जिसमें आपको बेटा ये बताया जाएगा कि कौन-कौन से चैप्टर आपके बोर्ड 2023 एग्जाम्स में आने वाले हैं, क्या-क्या आपका सिलेबस आपका बोर्ड के लिए आपको प्रिपेयर करना है, किस किस सब्जेक्ट्स पे आपको कितना पोर्शन पे ध्यान देना है या आपको वेटेज के हिसाब से ध्यान लगाना है। अच्छे से मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि क्या-क्या आपको करना है और क्या नहीं करना है। और जिस बच्चे ने अभी तक डिसाइड कर लिया है बेटा, हमारे चैनल पे तीनों क्लासेस शुरू हो चुके हैं, तीनों स्ट्रीम की, चाहे वो आर्ट्स हो, चाहे वो कॉमर्स हो, चाहे वो साइंस हो। जिस बच्चे ने डिसाइड कर लिया है वो पर्टिकुलर कोर्स में इनरोल कर सकता है। ये कुछ 3000 के अराउंड में आपका कोर्स है बेटा। और आपको क्या, आपको फॉर्म फिल करना है, फॉर्म का जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही आपको पूरा का पूरा लिंक मिल जाएगा। तो बेटा जल्दी कीजिए, देर मत कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, अभी कर लीजिए, स्टार्ट कीजिए, ठीक है बेटा। देखते हैं कि हमारे कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं इस साल बोर्ड में। देखिए बेटा, क्लास 11 की थ्योरी का पोर्शन आपको दिया हुआ है, यहाँ पर दिखा रखा है कि कौन कौन से यूनिट्स आ रही है। पहला चैप्टर, पहली यूनिट आपकी some basic concepts of chemistry. भाई क्या क्या बेसिक कंसेप्ट्स होते हैं Chemistry के, it is your basic chapter, बिल्कुल बेसिक चीजें हैं। इस चैप्टर में आपको हर चीज पढ़ाई गई है, हर चीज बताई गई है। ये चैप्टर इस तरीके से डिजाइन किया गया है। हम मान लेते हैं बच्चे को कुछ नहीं आ रहा नाइन्थ टेंथ में, कुछ नहीं पढ़ा बच्चे ने, हम मानते हैं कि हमें अभी पढ़ना है सब कुछ, तो वो सब कुछ इसके अंदर डिजाइन किया गया है। इस चैप्टर को जितने अच्छे से आप करेंगे, जितना अच्छा बेस आप इस चैप्टर को बनाएंगे, उतनी ही अच्छी आपकी इमारत खड़ी होने वाली है। ठीक है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, 18 पीरियड का चैप्टर है और 7 नंबर की वेटेज है। कोई कम नंबर का चैप्टर नहीं है कि आप इसको इग्नोर कर सकते हो या आप इस चैप्टर में थोड़ा बहुत कम करके काम चला सकते हो। ये नहीं हुआ तो आगे के चैप्टर में दिक्कत ही दिक्कत आती रहेगी बेटा, अच्छे से करना है ये। फिर है अपना स्ट्रक्चर ऑफ एटम, इसके बारे में आपने कुछ नाइन्थ में पढ़ा था, पर यहाँ पर हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे कि एक्चुअल स्ट्रक्चर होता कैसा है एटम के अंदर, कैसा दिखता है एटम, क्या क्या है एटम में, ये हमें इसमें पढ़ना है। 20 पीरियड का 9 मार्क्स का चैप्टर है बेटा, it is an important chapter. फिर classification of elements and periodicity in property, भाई कैसे कैसे हम लोगों ने एलिमेंट को क्लासीफाई किया है, क्या क्या वो जब हमने उनको पूरी टेबल में लगाया है, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में अरेंज किया है, तो कैसे कैसे पीरियोडिसिटी, कैसे कैसे ये अपने आप की अपनी प्रॉपर्टीज को रिपीट करते हैं पर्टिकुलर इंटरवल के बाद, ग्रुप में क्या ट्रेंड चलता है, पीरियड में क्या ट्रेंड चलता है, ये हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ये आपके 6 मार्क्स का चैप्टर है बेटा। फिर chemical bonding, it is one of the most important chapter. भाई कैसे कैसे केमिकल बॉन्ड हैं, किस तरह के, इसमें हमें बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी पढ़नी है बेटा, वेस्पर थ्योरी। वेस्पर थ्योरी हम इसमें पढ़ने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, 7 नंबर का चैप्टर है ये, ये बेस है, बहुत इंपॉर्टेंट। ऑर्गेनिक में इसका बहुत यूज होने वाला है बेटा। हम ना 11 से Chemistry को 3 पार्ट में बेटा डिवाइड कर देंगे, 3 पार्ट में पढ़ते हैं हम लोग Chemistry को। एक होती है आपकी फिजिकल Chemistry, एक होती है इनऑर्गेनिक Chemistry, एक होगी आपकी ऑर्गेनिक Chemistry.
ठीक है। फिर फिफ्थ चैप्टर है हमारा केमिकल थर्मोडायनामिक्स की भाई क्या होता है थर्मोडायनामिक्स, इसमें हम हीट और हीट से रिलेटेड सारे फिनोमेनास को बेटा स्टडी करते हैं। ये आपका नौ नंबर का है बेटा चैप्टर, देख लीजिए कितना बड़ा है ये। फिर इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम क्या होता है, कैसे अचीव होता है, क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, ये हम इसमें पढ़ने वाले हैं। सात नंबर का है बेटा ये चैप्टर, सात नंबर का आएगा आपके बोर्ड आपके एग्जाम्स में बेटा। फिर रिडॉक्स रिएक्शन, ये आपने टेंथ में पढ़ा था कि रिडॉक्स रिएक्शन क्या होती है, जिस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों अकर हो जाए उसे कहते हैं अपन रिडॉक्स रिएक्शन। कैसे होती है ये, ये पूरा पढ़ना है, बैलेंसिंग इसमें। चार नंबर का चैप्टर है बेटा ये आपका। फिर है कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनिक के लिए, it is the base of an organic chemistry, very important chapter बच्चे। इसमें हमें सारे बेसिक प्रिंसिपल, सारी बेसिक टेक्निक्स बताई गई हैं जो ऑर्गेनिक में यूज होने वाली है। ग्यारह नंबर का चैप्टर है, सबसे ज्यादा वेटेज है इसी चैप्टर की बेटा। फिर है हाइड्रोकार्बन, जिसमें हम लोग एल्केन, एल्कीन, एल्काइंस के बारे में पढ़ने वाले हैं कि एल्केन क्या होता है, आपकी एल्कीन क्या होती है यहाँ पर, आपकी एल्काइन क्या होती है यहाँ पर, ये हम इसमें पढ़ने वाले हैं। ये चैप्टर भी बेटा आपके दस नंबर का है। इन सबका ग्रॉस टोटल कीजिए तो टोटल आपका आता है सत्तर नंबर। सत्तर नंबर का एग्जाम होगा बेटा आपको, और तीस मार्क्स आपके प्रैक्टिकल बेसिस पे हैं बेटा। अच्छे से प्रिपरेशन करनी है आपको, थ्योरी में जितना अच्छे से प्रिपेयर करोगे बहुत अच्छा है, प्रैक्टिकल्स आपको मिस नहीं करने होते हैं बेटा, अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। अब देखते हैं कि पर्टिकुलर इसमें क्या क्या है बेटा। जैसे देखिए, पहली है आपकी some basics of concepts of chemistry, जिसमें हम लोग जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं। पहले यही पढ़ते हैं भाई क्या केमिस्ट्री का स्कोप है, क्यों जरूरी है केमिस्ट्री, क्यों पढ़ते हैं हम इसे, मैटर क्या होता है, कौन कौन से लॉ फॉलो होते हैं केमिकल कॉम्बिनेशन में, अपनी डेल्टन्स याद है जॉन डेल्टन, इनकी एटॉमिक थ्योरी क्या है, क्या इन्होंने क्या कॉन्सेप्ट है एलिमेंट का, क्या होता है एलिमेंट, क्या होता है एटम, क्या है molecule, molecular masses, atomic masses, सब बेसिक चीज, मोल कॉन्सेप्ट नाइन्थ में पढ़ा है हम लोगों ने, यहाँ हम इसको डिटेल में स्टडी करेंगे। Percentage of composition, empirical formula and molecular formula, इससे तो बहुत क्वेश्चन आता है बेटा, आईआईटी नीट में भी बहुत क्वेश्चन आते हैं इसके। केमिकल रिएक्शंस क्या है, स्टोमेट्री क्या है, कैलकुलेशन बेस्ड ऑन स्टोमेट्री, कैसे हम किसी की कैलकुलेशन कर सकते हैं रिएक्शन में, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं बेटा। फिर next chapter structure of your atom, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी कह सकते हैं लॉन्ग चैप्टर भी है आपका सेकंड चैप्टर। इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि एटम के सब atomic particle, electron, proton, neutron, इन सब की डिस्कवरी कैसे हुई, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर क्या होता है, आइसोटोप, आइसोबार क्या होते हैं, किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे हम, Thomson model of an atom, Thomson की क्या लिमिटेशन आ गई थी पहले साइंटिस्ट, फिर रदरफोर्ड मॉडल, उनकी क्या लिमिटेशन थी, बोर्स मॉडल, नील्स बोर, उनकी क्या लिमिटेशन आई थी, क्या शेल्स थी, क्या सब शेल्स थी, मेटल का डुअल नेचर, पार्टिकल और पार्टिकल नेचर, वेव नेचर क्या है, ये हम पढ़ेंगे इसमें।
सबसे इंपॉर्टेंट डी ब्रॉगली कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हैं हम यहाँ पर। फिर अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ये हमें कुछ अनसर्टेनिटी बताने वाला है यहाँ पर। ऑर्बिटल क्या है, क्वांटम नंबर्स क्या है, क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ने वाले हैं। और हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सीखेंगे एलिमेंट्स की, कैसे होती है, तो जो पढ़ते आए हैं के एल एम एन वाली वो नहीं है, कैसी है, क्या है। और यहाँ पे कौन कौन से आपके ऑर्बिटल फिल करने के लिए कौन कौन से प्रिंसिपल्स लगते हैं, Aufbau principle, Pauli exclusive principle, Hund's rule, ये सब पढ़ना है बेटा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं आपके स्टार्टिंग के, बहुत ही बेसिक भी हैं और इंपॉर्टेंट भी हैं। इनको जितने अच्छे से करोगे उतनी अच्छी नींव तैयार होने वाली है बेटा आप लोगों की, ठीक है। फिर देखिए third chapter classification of element की एलिमेंट को कैसे कैसे क्लासीफाई किया है, क्या क्या पीरियोडिसिटी है, ग्रुप में पीरियड में क्या ट्रेंड चल रहा है इनका, ये पूरा हम इसमें पढ़ने वाले हैं। सिग्निफिकेंस ऑफ क्लासिफिकेशन, क्यों क्लासिफिकेशन क्या है, ब्रीफ हिस्ट्री, कैसे पीरियोडिक टेबल बनाई गई है, मॉडर्न पीरियोडिक लॉ क्या है, प्रेजेंट फॉर्मेशन कैसी है, आज हम कैसी पीरियोडिक टेबल को डिस्क्राइब करते हैं, periodic trend, properties of element, atomic radii का क्या ट्रेंड है, आयनिक रेडियाई, इनर्ट गैसेस रेडियाई का क्या है, आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या है, electron gain enthalpy, electronegativity, valency, nomenclature elements का, ये सब हम इसके अंदर स्टडी करने वाले हैं बेटा। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अगर आप अच्छे से कर लेंगे तो ट्वेल्थ का आपका एस पी ब्लॉक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा बेटा, ठीक है। फिर है आपका chapter chemical bonding and molecular structure. भाई किस कौन कौन से एटम में कैसा कैसा बॉन्ड बनता है, कैसा उनका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होता है, क्या शेप है, ठीक है, ये सब पढ़ेंगे हम यहाँ पर। Valence electron, ionic bond, covalent bond, bond parameters, कैसे कैसे बॉन्ड्स होते हैं, लुईस स्ट्रक्चर, ये तो हम लोगों ने टेंथ में सीखा था कार्बोनेट्स कंपाउंड चैप्टर में। ऐसे डॉट वाला स्ट्रक्चर बनाते थे ना कि चार डॉट इधर बना दी, हाइड्रोजन इधर लगा दिए, इस तरीके से, इस तरीके से हम स्टडी करते थे। तो ये कैसे होता है, किस तरीके से वर्क कर रहा है, ये क्या प्रिंसिपल इस पर अप्लाइड होता है, पूरी तरीके से डिटेल में स्टडी करना है कि क्या ये सही है, गलत है, क्या है, ये हम पढ़ेंगे। पोलर कैरेक्टरिस्टिक, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं कोवेलेंट बॉन्ड के, कोवेलेंट कैरेक्टर कैसे निकाला जाएगा आयनिक बॉन्ड में, ये सब हमें इसमें पढ़ना है। कैसे कैसे आपकी हाइब्रिडाइजेशन, सबसे इंपॉर्टेंट वेस्पर थ्योरी, हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकाली जाएगी, एस पी डी ऑर्बिटल की क्या शेप है ऑर्बिटल की, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, मतलब इसमें हमें पूरा बॉन्ड्स के बारे में स्टडी करना है, कितने तरह के बॉन्ड्स हैं यहाँ पर, ये हमें इस चैप्टर के अंदर डिटेल एनालिसिस करना है बेटा यहाँ पर हमें, जो कि बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, स्टीरियो केमिस्ट्री में बहुत यूज है बेटा इसका। <clears throat> फिर केमिकल थर्मोडायनामिक्स, ये यूनिट है जिसमें हम लोग हीट का रिलेशन रखते हैं, हीट के बारे में सारा फिनोमेना पढ़ेंगे, क्या कॉन्सेप्ट होता है सिस्टम का, सराउंडिंग का, work heat, heat energy, extensive intensive property, first law, thermodynamics का पहला लॉ, इंटरनल एनर्जी क्या होती है बेटा, ठीक है। फिर heat capacity, specific heat, measurement of delta U, internal energy, delta H, enthalpy क्या है ये आपका, हैज लॉ क्या है आपका? Sublimation, enthalpy of bond dissociation, combustion, formation. फिर अपना आ जाएगा सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, क्या कहता है अपने आपको? ब्रीफ इंट्रोडक्शन, एंट्रोपी, इंथैल्पी, इन सब में डिफरेंस पढ़ेंगे। फिर पढ़ेंगे अपन थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, इसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन कि भाई क्या क्या क्राइटेरिया है, कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर यूज हो रही हैं, लॉ में क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या लिमिटेशंस हैं इन लॉ की, सब पढ़ लेंगे इसमें। फिर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम होता है जब आपका रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों ही फॉर्मेशन बंद हो जाती है, ये साइन होता है बेटा इक्विलिब्रियम का। ये क्या होता है इसमें हम लोग सबसे पहले ये जानेंगे कि रिवर्सिबल इरिवर्सिबल प्रिंसिपल्स क्या होती है, इक्विलिब्रियम फिजिकल केमिकल स्टेट में कैसे आता है, डायनेमिक नेचर, इक्विलिब्रियम का नेचर क्या होता है, law of mass action, equilibrium constant, कौन कौन सी फोर्स है जो इक्विलिब्रियम को अफेक्ट करती है, एक ली चैटलियर प्रिंसिपल। यहाँ पे पढ़ेंगे आयनिक इक्विलिब्रियम क्या होता है। दो तरह के चैप्टर को दो पार्ट में डिवाइड करके हम लोग पढ़ते हैं बेटा, एक होता है केमिकल इक्विलिब्रियम का और एक होता है आपका आयनिक इक्विलिब्रियम। दो चीजों में हम इसको पढ़ने वाले हैं, chemical equilibrium and ionic equilibrium के अंदर पढ़ेंगे हम इसमें स्ट्रॉन्ग बेस, आयनिक इक्विलिब्रियम में बताएंगे कौन सा बेस स्ट्रॉन्ग है, वीक है, डिग्री ऑफ आयनाइजेशन कितनी है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कितनी है। यहाँ पे हम हेंडरर्स इक्वेशन पढ़ेंगे, it is again very important topic. ये सब हमें इसके अंदर पढ़ना है, डिटेल में स्टडी करेंगे with numericals, with PYQs, daily basis analysis, सब कुछ करेंगे बेटा हम इसका। फिर इसके बाद देखिए आपका चैप्टर है रिडॉक्स रिएक्शन, जो सबसे छोटा चैप्टर है कह सकते हैं आपका, पर उतना ही अच्छा चैप्टर है। बैलेंसिंग सिखाएंगे आपको, रिडॉक्स रिएक्शन कैसे बैलेंस की जाती है, क्या ऑक्सीडेशन का रिडक्शन का क्या कॉन्सेप्ट है, ऑक्सीडेशन नंबर कैसा होता है, कैसे हम लोग बैलेंस कर सकते हैं रिडॉक्स रिएक्शन को in term of loss and gain electron और in term of change in oxidation number, दो तरीके से इसकी बैलेंसिंग सिखाएंगे आपको। फिर रिडॉक्स रिएक्शन पे क्या क्या एप्लीकेशन अप्लाइड होती है, क्या होता है, किस तरीके से यहाँ पर ये परफॉर्मेंस देते हैं, ये सब पढ़ेंगे। फिर अपन सबसे इम्पॉर्टेंट ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जो हमारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की नींव रखने वाला है चैप्टर, इस चैप्टर में हम लोग एक एक प्रोसेस को अच्छे से स्टडी करेंगे, जैसे कि journal introduction, purification method, qualitative और क्वांटिटेटिव एनालिसिस क्या होता है, इसमें हम लोग आईयूपैक सीखेंगे, क्लास आईयूपैक नॉमेनक्लेचर, हर एलिमेंट को कैसे कैसे नाम दिए गए हैं, आईयूपैक नेम क्या है, कॉमन नेमिंग क्या है, electron electronic displacement in covalent bond, covalent bond inductive effect क्या होता है, electromeric effect, resonance, hyper conjugation क्या होता है, ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमेना है। हम लोग स्ट्रक्चर्स पर डिटेल स्टडी करेंगे बेटा इसकी। होमोलाइटिक हेटेरोलाइटिक फिजन, ये दो तरह का फिजन होता है जब रिएक्शन परफॉर्म के समय देखा जाएगा, जिसमें फ्री रेडिकल बनता है किसी में, किसी में कार्बोकटायन, किसी में कार्बो अनायन, इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल, और कितनी तरह की ऑर्गेनिक रिएक्शन होती है, कब कौन सी रिएक्शन फेवर करेगी, क्यों यही रिएक्शन हो रही है, इसको टिप्स पे पूरे कंसेप्ट्स के साथ, पूरे लॉजिक एक्सपेरिमेंटल व्यूज के साथ हम इसको स्टडी करेंगे बेटा।
ठीक है बेटा। नेक्स्ट है बेटा अपना फिर एक चैप्टर जिसका नाम है हाइड्रोकार्बन है। हाइड्रोकार्बन जिसमें हम लोग सारे के सारे हाइड्रोकार्बन को स्टडी करेंगे। हाइड्रोकार्बन का मतलब होता है compound containing hydrogen and carbon. एक ऐसा कंपाउंड जिसमें कार्बन एंड हाइड्रोजन है उसे हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं। इसको हम लोग दो पार्ट में पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे एलिफेटिक। एलिफेटिक मतलब स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन में, जिसमें एल्केन, एल्कीन और एल्काइंस को पढ़ने वाले हैं बेटा हम लोग। फिर हम पढ़ेंगे एरोमेटिक कंपाउंड। एरोमेटिक कंपाउंड वो होते हैं जिन जिनकी एक अपनी स्पेशल फ्रेगनेंस होती है, अपनी स्पेशल इनकी स्मेल होती है यहाँ पर। जो आपने आई थिंक बेंजीन पढ़ा होगा, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर हम लोग पढ़ते थे टेंथ में। ये बेंजीन का स्ट्रक्चर होता था सी सिक्स एच सिक्स। इसके रिलेटेड कंपाउंड, इसके सारे ये सब हमें यहाँ पे पढ़ेंगे हम इसमें। ये आप कह सकते हैं सेकंड पार्ट है आपका केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। ठीक है बेटा, तो ये सब है आपका जो कंटेंट जो आपको इस साल पूरे साल में अच्छे से स्टडी करना है। जितने अच्छे से आप ये करेंगे उतने अच्छे से आपकी ट्वेल्थ की केमिस्ट्री होने वाली है बेटा, स्पेशली और ऑर्गेनिक। बच्चे ऑर्गेनिक को बहुत लाइटली ले लेते हैं, सिर्फ ऊपर ऊपर के कॉन्सेप्ट करते हैं बेटा। ऊपर करने से कुछ नहीं होगा, अंदर से खोखले रह जाओगे, आगे नहीं होगा। फिर आईआईटी जेई के लिए भी आपको इन सब चीज़ों को बहुत बहुत अच्छे से करना है बेटा। चाहे नीट देना हो, कोई भी एंट्रेंस देना हो बेटा, आपके लिए एनसीईआरटी कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते। ठीक है बेटा। फिर देखो आपको कुछ प्रैक्टिकल का दिखाया गया है। प्रैक्टिकल होंगे आपके, वॉल्यूमेट्रिक प्रैक्टिकल्स होंगे जिसमें आप लोग टाइट्रेशन वगैरह करेंगे, सॉल्ट एनालिसिस देंगे आपको कटायन आयन को पहचानने के लिए, कंटेंट आपके जो कंटेंट है उसके बेसिस पे आप एक्सपेरिमेंट। फिर आपको एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा जो चार नंबर का होगा, वाइवा होगा बेटा आप लोगों का। क्लास रिकॉर्ड में आपका वाइवा, जब आपको अपना प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, प्रैक्टिकल एग्जाम होगा, उस दिन आपका वाइवा आएगा, एग्जामिनर आएगा बाहर से वाइवा लेने के लिए, जो आपको प्रैक्टिकल बेसिस पे या आपके कोर्स के बेसिस पे कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ग्रॉस टोटल यहाँ पे आपका तीस नंबर का है, सत्तर नंबर की थ्योरी, तीस नंबर के प्रैक्टिकल्स आपके बेटा, ये आपको ध्यान देना है यहाँ पर। और फिर देखो बेटा बता दिया मैंने आपको, फटाफट से फॉर्म भरो बच्चों, चूज कर लो क्या लेना है, आर्ट्स कॉमर्स साइंस जो भी लेना है बेटा उसका उसके लिए फॉर्म अवेलेबल है। आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, सब कुछ अवेलेबल है बेटा, वहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन है सब कुछ। और जो कोर्स प्राइस है बेटा वो थ्री थाउजेंड से फोर थाउजेंड के बीच में लाई करेगा, बता दिया था मैंने आपको। इसमें आपको सारी लाइव क्लासेस मिला करेंगी बेटा, आपको डीपीपी डेली प्रैक्टिस पेपर्स मिला करेंगे, सोल्यूशंस मिलेंगे उनके, आपके सारे डाउट सेशंस होंगे, कोई भी डाउट हम ऐसा नहीं है जो हम आपके लिए छोड़ देंगे, सब कुछ, सारे बैचेस की क्लासेस अवेलेबल हो चुकी हैं, स्टार्ट हो चुकी हैं। आर्ट्स कॉमर्स साइंस जल्दी ज्वाइन कीजिए बेटा। अच्छे से प्रिपरेशन हम लोग शुरू करवाएंगे, अच्छे से आपको करेंगे, आपको प्रिपेयर करेंगे for your board exam, for your IIT and for your NEET exam. अच्छे से प्रिपरेशन करनी है बेटा आप लोगों को, ठीक है बेटा, अच्छे से करते रहिए, सोच।